Hi friends, good morning, welcome back to our channel. मैं हूं shweta singh। आप सब कैसे हैं? होप आप सभी अच्छे होंगे। मैं भी बिल्कुल अच्छी हूँ। और सुबह सुबह मैं अभी शौर्य को छोड़ के आ गई हूँ स्कूल, साथ में मेरी वॉकिंग भी हो गई है। और अभी बज रहे हैं आठ, तो अब मैं जाती हूँ किचन में, बनाऊँगी नाश्ता और इनका लंच, दोनों एक साथ में करना है। और उसके बाद नाइन फिफ्टी या नाइन फोर्टी फाइव तक मुझे निकलना है शौर्य को लेने के लिए। तो अभी मैं किचन में जाती हूँ और फटाफट से सारे काम स्टार्ट कर देती हूँ ताकि मैं शौर्य को छोड़ने जाऊँ तो उसके पहले सब कुछ रेडी रहे, क्योंकि वो जब आएगा तो उसे तुरंत नाश्ता चाहिए होगा। और उसी टाइम पे ना मैं जब जाने से पहले हस्बैंड को ऑफिस जाना है, मैं जब शौर्य को लेने जाऊँगी तो उसके पहले हस्बैंड को भी ऑफिस जाना है, तो उनका सब कुछ रेडी करके जाना पड़ेगा, लंच बॉक्स वगैरह सब कुछ। तो चलिए अब किचन में चलते हैं और अपना काम स्टार्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सुबह में मैंने पूजा भी कर ली है, लेकिन अभी फूल तोड़ के चढ़ाई नहीं हूँ क्योंकि फूल सारे अभी अच्छे से खिले नहीं हुए हैं। तो चलिए चलते हैं किचन में और स्टार्ट कर देते हैं सब कुछ। तो आते समय ना मैं दूध भी लेके आई थी, तो सबसे पहले दूध बॉईल होने के लिए रख दूँगी। तो अभी मैं आ गई हूँ किचन में। सबसे पहले ना दूध का पैकेट धुल दूँगी, उसके बाद उसको खोल के उबलने के लिए रखूँगी। और सुबह के टाइम पे मैं आते समय उधर से दूध भी लेके आई थी, नहीं तो कभी-कभी ना लेट होता है तो फिर जब मैं मंदिर जाती हूँ तब दूध लेके आती हूँ। और जब कभी सिर्फ दूध लेने के लिए जाना होता है ना तो आलस आती है, तो इसलिए मैं सोचती हूँ कि जब भी मैं बाहर जा रही हूँ अगर सुबह के टाइम पे तो दूध लेते आऊँ। तो दूध को मैंने निकाल दिया है और थोड़ा सा दूध मैं अलग रख दूँगी क्योंकि जब ये वॉक करके आएंगे ना तो चाय बनाने के लिए। और यहाँ पे मैंने कुछ सामान मंगवाए थे ड्राई फ्रूट्स, तो वो भी आ गया था, उसको मैं चेक कर रही थी कितना बिल है, उसके बाद उसको साइड में रख दी। और यहाँ पे चना जो है ना वो मैंने रात को भिगा दिया था कि सुबह में मैं चना मसाला बनाऊंगी, क्योंकि ये चना मसाला ना बच्चों को बहुत पसंद आता है तीनों को। तो ये बना दो ना तो तीनों बच्चे बहुत ही मन से खाते हैं। तो मैंने सोचा कि सुबह में फटाफट ये बना दूँ। तो उसके बाद ना इनको आलू गोभी की सब्ज़ी बनानी थी नाश्ते के लिए, और टिफ़िन में ये दलिया ले जाने वाले थे। तो सबसे पहले मैं चना मसाला बना दी क्योंकि उसको उसमें प्रेशर आने में टाइम लगता है ना चना पकने में। यहाँ सब्जी मैं कट कर रही हूँ, ये वॉकिंग से आ चुके थे तो मैंने फटाफट चाय भी बना ली है। और सुबह में एक बार चाय पी के जाते हैं हम लोग, लेकिन वापस आने के बाद ना जब मैं ताज़ा दूध लेके आती हूँ तो उसकी चाय बनाती हूँ। तो शुरू से आ, मतलब एक होता है ना ताज़े दूध की चाय पिए रहो, तो जब तक वैसी चाय ना पियो ना तब तक पूरा माइंड फ्रेश नहीं होता है।
और यहाँ पे ना सारी प्रिपरेशन मैंने कर ली है। तो सबसे पहले मैं चने बना लूँगी, उसके बाद सब्ज़ी बनाऊँगी और दलिया बनाऊँगी। तो यहाँ पे ना प्याज, टमाटर, लहसुन और मिर्च मैंने ली है, इसका पेस्ट बनाएंगे। और ये चना जो भिगाया हुआ है वो है, थोड़ा सा उसमें आलू डालूँगी। तो जब भी ना मैं चना मसाला सुबह में बनाती हूँ ना तो बच्चे उसे रोटी के साथ या पराठे के साथ नाश्ते पे खाते हैं और राइस के साथ दोपहर में खाते हैं। बहुत पसंद है उन सबको, तो इसलिए आ, मुझे भी अच्छा लगता है कि ठीक है, चना तो वैसे भी फ़ायदे की चीज़ है। तो सबसे पहले मैं चना मसाला बना लूँगी, उसके बाद बाकी चीज़ें बनाऊँगी। और अभी क्या है ना, सुबह के टाइम थोड़ी जल्दी है, क्योंकि मैं जब शौर्य को निकलूँगी लेने के लिए ना तो उसके पहले साढ़े नौ तक हस्बैंड को भी ऑफिस निकलना रहेगा। तो मैंने सोचा था कि मैं नाश्ता बना दूँ, फिर वो चना खाते नहीं हैं, उनको ऐसा मतलब उतना चना वगैरह पसंद नहीं है, तो उनके लिए मैं आलू गोभी की सब्ज़ी बनाऊंगी और नाचनी की रोटी है उनके लिए वो बनाऊंगी, मतलब नाचनी के आटे की। और बच्चे तो ये खाएंगे और लंच बॉक्स में इनको दलिया ले जाना है, ककड़ी, ड्राई फ्रूट्स और पपैया। तो ये इतना सब कुछ मैं रेडी करके जाऊंगी ताकि मतलब मैं आऊँ तो फिर और कुछ ना रहे, क्योंकि आने के बाद शौर्य को भी नाश्ता चाहिए होगा और तब तक बच्चों को भी सबको नाश्ता चाहिए होगा। तो यहाँ पे ना मैं फटाफट सारे काम ख़त्म कर रही हूँ। और अभी ना मैं है तो यहाँ पे ये चना मसाला बन के तैयार है। ये आलू गोभी की सब्ज़ी ना बहुत ही कम तेल में बनी है इनकी। और यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ, ये ऊपर की ना तीन रोटी नाचनी की है, बाकी गेहूं के आटे की है। और तो मैं फटाफट इनका डब्बा पैक कर देती हूँ। यहाँ पे मैंने दलिया रखा है और दलिया भी बहुत ही कम घी, मतलब आधे चम्मच घी में बना है। ककड़ी है, पपैया है और इधर डेट्स है, काजू, बादाम, अखरोट। और यहाँ पे ना मेरे नाश्ते के लिए भी थोड़ा दलिया है, क्योंकि मैं भी नाश्ते में दलिया खाऊंगी। तो उसके बाद मैं गई थी शौर्य को लेने। शौर्य को लेके अभी मैं घर आ गई हूँ और रास्ते में ना उसको स्कूल से निकलते ही बोला मम्मी भूख लगी है मुझे। तो फिर मैंने बोला ठीक है क्या खाओगे, तो फ्रैंकी खाना था। तो बस मतलब उसके बाद मैंने बोला चलो ठीक है, तो तीनों के लिए मैं फ्रैंकी लेके आई। अभी ये लोग फ्रैंकी खा रहे हैं। सुबह में मैंने फटाफट इन लोगों के लिए जो बनाया था वो तो रह गया, कोई बात नहीं।
हेलो एवरीवन, मैं फिर से आ गई हूँ आप सबके सामने। और आज सुबह का जो भी रूटीन था मेरा, मैंने आप सबके साथ शेयर किया। और बहुत ज़्यादा जल्दी थी क्योंकि सुबह में ना जब मैं शौर्य को छोड़ने गई तो साढ़े सात बजे मैं घर से गई, तो उस टाइम पे मैं नहा के पूजा वूजा कर चुकी थी ताकि आने के बाद मुझे बस नाश्ता और टिफ़िन बनाना रहे। तो मैं आई, उसके बाद मैं फटाफट सारा काम कंप्लीट की क्योंकि फिर पौने दस बजे मुझे वापस जाना था उसको लेने। एग्ज़ाम है इसकी वजह से दो ही घंटे में, दो घंटे के अंदर ही निकलना होता है। तो फ़िलहाल अभी मैं आ चुकी हूँ घर पे और शौर्या, इन लोगों को फ्रैंकी खानी थी तो मुझे पता नहीं था, मुझे लगता है इन लोगों ने रात को ही प्लान कर लिया था। तो शौर्य आते समय बोला कि मम्मी मुझे फ्रैंकी खानी है। मैंने बोला ठीक है। तो फिर शौर्य, शेफाली और सानिया के लिए मैं फ्रैंकी लेके आई और सुबह में जो मैंने नाश्ता बनाया था <clears throat> उसमें दलिया बचा था तो वो दलिया मैं खाई। और चना मसाला मैंने बनाया था क्योंकि चना मसाला रोटी और पराठे के साथ बच्चों को बहुत पसंद आता है। तो मैं तो इसीलिए चना मसाला जो है वो सुबह में ही बनाई थी कि इन लोगों को रोटी या पराठे के साथ में अच्छा लगता है नाश्ते पे। तो वो तो किसी ने खाया नहीं है अभी, और अभी उसको ये लोग राइस के साथ दोपहर में खाएंगे। और घर पे आज दोपहर में सिर्फ शौर्य है, शेफाली गई है अपने डैड के साथ ऑफिस और सानिया अपने कॉलेज जा रही है। शौर्य एग्ज़ाम दे के आ चुका है, तो दोपहर में बस वही रहेगा। और उसको चना मसाला और राइस बहुत पसंद है, तो दोपहर में मैं राइस बना दूंगी तो हो जाएगा मेरा काम। और बस सुबह का यही रूटीन रहता है, बहुत ज़्यादा बिजी रहता है अगर बच्चों का स्कूल वगैरह रहे तो। अभी तो थोड़ा सा मतलब स्पीड कम है मेरी भागम भाग की, लेकिन अभी जब अप्रैल या मई से शायद से सानिया का भी मॉर्निंग का स्टार्ट हो जाएगा तो वो भी लंच बॉक्स लेके जाएगी, सुबह में नाश्ता करके जाएगी क्योंकि आने में लेट हो जाता है। और अक्सर होता है बच्चे सुबह में मतलब बहुत ही लाइट लेते हैं, जब मैं बहुत ज़्यादा पीछे पड़ती हूँ ना तब, नहीं तो अगर मैं ज़्यादा पीछे ना पड़ूँ तो ये लोग सुबह में कुछ भी नहीं खाते, बिना खाए ही जाते हैं, बिना नाश्ता किए। तो वैसे मैं कोशिश करती हूँ कि सुबह में हल्का फुल्का कुछ भी ये लोग खा के जाए, तो फिर साथ में टिफ़िन लेके जाए तो ठीक है। तो बस ये था मेरा आज का बहुत बिजी वाला रूटीन। और फ़िलहाल अभी जो मेरे घर के जो काम बचे हैं उसको मैं कंप्लीट करूँगी। ब्लॉग को पूरा देखिएगा, लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।
तो अभी मैं आ चुकी हूँ रूम में, कपड़े फोल्ड कर रही हूँ और बगल में देखिए ये जो है साहब लेटे हुए हैं। इनकी नानी इनको प्यार से साहब बुलाती हैं और इस नाम से ये बड़े खुश हो जाते हैं। तो फिर अभी ये लेट के मोबाइल में गेम खेल रहे हैं, इसके बाद इनको जाना होगा ट्यूशन।
तो मैंने सोचा मैं कपड़े फ़ोल्ड कर दूँ, उसके बाद मैं राइस बना दूँगी। तो यहाँ पे राइस मैंने भिगा के रखा था, वो मैंने फटाफट बना दिया क्योंकि शौर्या को ट्यूशन जाना है। तो अभी राइस बन के रेडी हो चुका है, मैं निकाल देती हूँ। तो यहाँ पे प्लेट में मैं निकाल रही हूँ राइस और जो मैंने चने की सब्ज़ी बनाई थी, चना मसाला वो, और राइस के साथ में भी ना ये बहुत टेस्टी लगता है। तो किसको किसको खाना है आ जाइए मेरे घर में। तो ये मेरे तीनों बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद है, मुझे भी ये बहुत अच्छा लगता है, रोटी के साथ में भी, पराठे के साथ में और राइस के साथ में भी। तो अक्सर जब भी मैं ये बनाती हूँ ना तो लास्ट में जैसे सुबह में अगर ये रोटी या पराठे के साथ नाश्ते में दी हो ना तो दोपहर में सबको ये राइस के साथ में चाहिए ही होता है। तो यहाँ पे शौर्य की प्लेट लग गई है, मैं जा रही हूँ उसको खाना खिलाने और उसके बाद उसको जाना है ट्यूशन। तो आइए आप सब भी हमारे साथ एंजॉय करिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। और आइए फर्स्ट बाइट आप सबके लिए।
तो फ्रेंड्स अभी दोपहर के एक बज रहे हैं और मेरा और शौर्या का लंच हो चुका है। तो अब मैं अपने इस वीडियो का एंड करूँगी क्योंकि मुझे और भी वीडियो एडिट करनी है, ब्लॉग एडिट करना है आप लोग के लिए। तो होप आज का मेरा ये ब्लॉग आप सबको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अपना और अपने फैमिली का बहुत ज़्यादा वाला ध्यान रखें। बाय बाय, टेक केयर। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में।